एपिसोड नंबर 68 की स्टार्टिंग होती है और चंगवन के डैड वान भाई से कहते हैं, मिस वान भाई, आपका काम खत्म हो जाने के बाद आप मुझसे मिलने टी हाउस आए। वो फ़ोन काट देते हैं और वान भाई कह रही होती है, लेकिन मैं, लेकिन फ़ोन कट चुका होता है और वान भाई मन में कहती है, क्या चांगवन के डैड मुझसे मिलना चाहते हैं, लेकिन मुझे बहुत ही बुरा फील हो रहा है। और फिर सीन शिफ्ट होता हमें टी हाउस बॉक्स दिखाया जाता है, जहाँ वान भाई पहुँच चुकी होती है और एक लेडी कहती है, चेयरमैन मिस वान भाई यहाँ पर पहुँच चुकी है और वहीं वान भाई उन्हें देखकर मन में कहती है तो ये है चंगवन के डैड। और फिर चंगवन के डैड उस लेडी से कहते हैं, तुम जा सकती हो। तब वो लेडी कहती है हाँ। और फिर वो लेडी वहाँ से जाने लगती है और वहीं वान भाई आगे बढ़ते हुए मन में कह रही होती है, चांगवन ने मुझे पहले बताया था कि उसके डैड बहुत ही ज़्यादा सीरियस है, अब मुझे समझ आ गया कि क्यों। और फिर हमें बताया जाता है कि चांगवन ने क्या कहा था, मेरे डैड बहुत ही ज़्यादा गंभीर है, वो ज़्यादातर समय लोगों को डांटते रहते हैं। और फिर चांगवन के डैड उससे कहते हैं, मिस वान भाई, चांगवन के साथ तुम्हारा क्या रिश्ता है? अब वान भाई उनसे कहती है, हम एक दूसरे को देख रहे हैं। ये सुन चांगवन के डैड हैरानी से कहते हैं, क्या एक दूसरे को देख रहे हैं? मिस वान भाई, सबसे पहले आप बैठ जाए। अब वान भाई उनसे कहती है, आपका शुक्रिया सर। फिर चांगवन के डैड उससे कहते हैं, मुझे चेयरमैन हु बुलाओ। तब वान भाई बैठते हुए कहती है, यस चेयरमैन हु. और फिर वो मन में कहने लगती है, ये अच्छा नहीं हो रहा है। और फिर चांगवन के डैड टेबल पर एनवलप पटकते हुए कहते हैं, मिस वान भाई, ये रहे एक मिलियन डॉलर, ये तुम्हारा मुआवजा है। वान भाई हैरानी से कहती है हम्म। और फिर वो उनसे कहती है, चेयरमैन हूँ, मुझे पैसों की कोई ज़रूरत नहीं है। फिर चांगवन के डैड कहते हैं, क्या हुआ, क्या ये पैसे तुम्हारे लिए काफ़ी नहीं है, क्या तुम्हें और पैसे चाहिए? लेकिन मुझे नहीं लगता कि तुम इससे ज़्यादा पैसों के लायक भी हो। ये सुन वान भाई कांपने लगती है और फिर वो खड़ी होती है और कहती है, मैं ये पैसे नहीं ले सकती, चेयरमैन हूँ, मुझे माफ़ करिएगा। ये कहकर वो वहाँ से जाने लगती है। तभी चांगवन के डैड उससे कहते हैं, वान भाई तुमको उस चांगवन को समझने की ज़रूरत है और तुम उसको ऐसे नहीं समझ सकती। फिर वान भाई कहती है, चेयरमैन हूँ, चाय के लिए शुक्रिया, गुड बाय। और फिर सीन शिफ्ट होता और वान भाई हमें स्ट्रीट पर दिखाई जाती है, जहाँ वो मन में कह रही होती है, क्या चंगवन के डैड ये चाहते हैं कि मैं चंगवन को छोड़ दूँ? और फिर वान भाई रुक जाती है और मन में कहती है, नहीं, मैं चंगवन से नाता नहीं तोड़ सकती, ये गलत होगा। और वान भाई रोने लगती है और तभी वान भाई के बाजू में एक कार आकर रुकती है और फिर वान भाई उस तरफ़ देखने लगती है और कहती है, झेंग। और फिर झेंग कार से नीचे उतरता है और कहता है, वान भाई क्या हुआ? और वान भाई अपने आँसू पोंछते हुए कहती है, कुछ नहीं झेंग, वैसे तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? तब झेंग उससे कहता है, बस मैं यहाँ से गुजर रहा था और मैंने यांग फेंग से सुना कि तुम चंगवन के साथ हो। तब वान भाई उससे कहती है हाँ। और फिर झेंग कहता है, वान भाई चंगवन तुम्हारे लायक नहीं। फिर वान भाई कहती है, झेंग तुम ऐसा क्यों कह रहे हो? फिर झेंग वान भाई का हाथ पकड़ता है और उसे ले जाते हुए कहता है, चलो ये सब भूल जाओ, मैं एयरपोर्ट किसी को लेने जा रहा हूँ, चलो मेरे साथ चलो। तब वान भाई हैरानी से कहती है हम्म क्या अभी? फिर वो दोनों कार के अंदर बैठ जाते हैं और झेंग वान भाई को देखते हुए मन में कहता है, वान भाई ये सब मैं तुम्हारी भलाई के लिए कर रहा हूँ। और गाइस के साथ एपिसोड नंबर 68 यहाँ एंड होता है। पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं आपको जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में।